नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें NHM द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए न्यू वैकेंसीज़ के बारे में जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 2800 रिक्त पदों के लिए करें ऑनलाइन आवेदन। और पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में यहाँ पे कवर करेंगे। क्या-क्या योग्यता आपके लिए यहाँ पे रहेगी, एज लिमिट आपके लिए यहाँ पे क्या है, सैलरी पैकेज, चयन प्रक्रिया, पूरी जानकारी आपको यहाँ पे इस वीडियो में मिलने वाली है। कब से कब आपको यहाँ पे आवेदन करना है। सबसे पहले आपको इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है। लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। और NHM द्वारा स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब करें रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें और NHM द्वारा स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 2800 रिक्त पदों के लिए 2021 से 2022 सत्र में कम्युनिटी हेल्थ में नर्सों के प्रशिक्षण के 6 महीने के प्रमाण पत्र के लिए अधिसूचना जारी की है। इन पदों पर काम करने के इच्छुक उम्मीदवार 20 जुलाई 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो बिल्कुल समझ चुके होंगे। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे जो इंक्लूड की गई 2800 यहाँ पे रहने वाली है। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के ये पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। सेशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 2021 से 2022 का ये सेशन यहाँ पे रहेगा, जिसमें आप लोग शुरुआत में सिक्स मंथ का आप लोग यहाँ पे ट्रेनिंग कोर्स करेंगे। फिर आप लोगों को फाइनली कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट आपको प्रोवाइड आपको करा दी जाएगी। इसके लिए आप सभी लोगों को ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑनलाइन आवेदन करने की जो लास्ट डेट है देख सकते हैं 20 जुलाई 2021 यहाँ पे तय की गई। अब बात कर लेते हैं अगली जो इन्फॉर्मेशन आपको जो यहाँ पे दी जा रही, लिखा हुआ है शैक्षणिक योग्यता। तो शैक्षणिक योग्यता आपको एलिजिबिलिटी क्या क्या चाहिए, तो लिखा हुआ है उम्मीदवारों ने मान्यता प्राप्त संस्था से जनरल Nursing और मिडवाइफ या फिर BSc Nursing की डिग्री ली हो। विस्तृत जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध है। तो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे BSc Nursing की डिग्री अगर आपके पास है, या फिर आपके पास यहाँ पे GNM का डिप्लोमा है, या फिर आपके पास यहाँ पे पोस्ट बेसिक BSc Nursing है, तो भी आप लोग जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कहने वाली बात है Nursing वाले सभी कैंडिडेट्स के लिए अच्छी खुशखबरी की बात है। 2800 पद यहाँ पे रहेंगे, इसमें मेल और फीमेल जो है दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आगे दोस्तों यहाँ पे देखिए अगली जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है आयु सीमा की, तो लिखा हुआ है सामान्य वर्ग के उम्मीदवार की जो आयु है 35 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, जबकि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों की सरकारी नियम अनुसार आयु सीमा में छूट दी जाएगी। तो यहाँ पे जो एज का जो क्राइटेरिया है अनरिजर्व वाले कैंडिडेट्स के लिए 35 वर्ष तक के सभी कैंडिडेट्स आप लोग यहाँ पे ONLINE APPLY कर सकते हैं। और schedule caste, schedule tribe, OBC, EWS वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं आप लोगों को यहाँ पे आयु में छूट दी जाएगी। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जानकारी प्रोवाइड करा दी गई है। अब दोस्तों देखिए अगली जो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है, लिखा हुआ है वेतनमान, तो लिखा है चयनित उम्मीदवारों को तय नियमों के अनुरूप प्रति माह वेतन दिया जाएगा। तो जो भी यहाँ पे नियम अनुसार है NHM के अंतर्गत आपको यहाँ पे वेतन मिलेगा। पर मंथ बेसिस पे सैलरी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाएगी। और यहाँ पे देखिए चयन का प्रक्रिया भी यहाँ पे लिखा गया है और आप लोगों का जो भी सिलेक्शन है, आपका जो भी यहाँ पे चयन यहाँ पे जो किया जाएगा लिखित परीक्षा के आधार पे यहाँ पे होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है, ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे क्या है। तो दोस्तों देखिए लिखा हुआ है कैसे करें आवेदन, तो लिखा है कैसे करें आवेदन इन पदों पर काम करने के इच्छुक उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट, ये ऑफिशियल वेबसाइट आपको यहाँ पे दे दी गई। इसके माध्यम से आपको आखिरी तारीख से पहले अपना ऑनलाइन मोड में आवेदन आपको यहाँ पे जमा करना है। तो बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे। ये जितनी भी वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश के अंतर्गत यहाँ पे रहेंगी। NHM उत्तर प्रदेश द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 2800 पद यहाँ पे निकाल दिए गए हैं। वैकेंसीज को यहाँ पे रिलीज़ यहाँ पे कर दिया गया। ऑनलाइन आवेदन भी यहाँ पे शुरू हो चुके हैं। और सबसे पहले आप लोग यहाँ पे सिलेक्शन लेने के बाद सिक्स मंथ का ट्रेनिंग कोर्स आप लोग यहाँ पे करेंगे। ट्रेनिंग कोर्स के बाद आपको जो है फाइनली CHO की पोस्ट मिल जाएगी यूपी NHM के अंतर्गत। और दोस्तों जो ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी जा रही है एक बार मैं उसको आपको यहाँ पे ले चलता हूँ। तो दोस्तों बिल्कुल देख सकते हैं आप सभी लोग, उत्तर प्रदेश NRHM की ऑफिशियल वेबसाइट है। ये ऑफिशियल वेबसाइट को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है और जैसे ही आप लोगों की ये वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगी, नीचे की तरफ आपको यहाँ पे आना होगा और यहाँ पे लिखा हुआ है व्यू ऑल, तो इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों देख सकते हैं आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और ये अपडेट्स का पेज है। इसमें आप लोगों को अप्लाई करने के लिए लिंक आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दी गई। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है application form link for 2800 CHO vacancies और 30 जून 2021 को ये लिंक यहाँ पे एक्टिवेट कर दी गई। आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन अगर आप लोग यहाँ पे रीड करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है detailed advertisement of 2800 CHO vacancies under NHM UP और डेट आपको यहाँ पे दे दी गई है। तो एक बार मैं आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियल इसको भी ओपन करके दिखा देता हूँ।
तो दोस्तों बिल्कुल देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है और आप सभी लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई और कुल मिला के 2800 पद यहाँ पे रहेंगे, जिसमें से अनरिजर्व के 1120 पद हैं। बम्पर यहाँ पे रिक्रूटमेंट है अनरिजर्व की पोस्ट के लिए। ईडब्ल्यूएस की भी अच्छी खासी वैकेंसी है, 280 पद यहाँ पे शामिल किए गए। ओबीसी के सात सौ छप्पन पद हैं और यहाँ पे शेड्यूल कास्ट के पाँच सौ अठासी पद हैं और शेड्यूल ट्राइब के छप्पन पद यहाँ पे शामिल किए गए और कुल मिला के देख सकते हैं 2800 पद यहाँ पे शामिल किए गए सभी कैटेगरीज को यहाँ पे इंक्लूड करके। और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पे डेट भी बता दी गई। तो ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे शुरू हो चुके हैं 30 जून 2021 11 बजे से और देख पा रहे होंगे 20 जुलाई 2021 रात के 12 बजे तक का समय आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। तो आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं और क्वालिफिकेशन को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड रजिस्ट्रेशन, तो लिखा है general nursing and midwife GNM और BSc nursing और post basic BSc nursing from recognised institute या फिर university, less than 35 years of age, that is twenty July 2021 and reservation policy applicable as per UP state government rules. Candidate must be registered as nurses and midwife from UP Nurses and Midwives Council and have valid registration certificate at the time of online submission of application. तो बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे, जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे GNM का डिप्लोमा है, यदि आपके पास यहाँ पे BSc nursing की डिग्री है और यदि आपके पास यहाँ पे पोस्ट बेसिक BSc nursing है और कंप्लीट आपकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है, जो भी आपकी योग्यता है पूरी कंप्लीट होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है। और 35 साल से ज़्यादा उम्र आपके यहाँ पे ना हो, 20 जुलाई 2021 इस डेट तक इतनी उम्र आप लोगों की यहाँ पे हो जानी चाहिए। और यहाँ पे दोस्तों जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे उत्तर प्रदेश राज्य के यहाँ पे हैं तो आप लोगों को जो है यहाँ पे रिजर्वेशन की पॉलिसी आपके ऊपर यहाँ पे एप्लीकेबल लागू यहाँ पे रहेगी। और क्वालिफिकेशन के साथ साथ आप लोगों को उत्तर प्रदेश राज्य का नर्स और मिडवाइफ का आपको यहाँ पे काउंसिल का रजिस्ट्रेशन चाहिए और जो भी आपका यहाँ पे वैलिड रजिस्ट्रेशन है उत्तर प्रदेश राज्य का, ये होना आपका यहाँ पर ज़रूरी है। और ये दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय आपके पास यहाँ पे उपलब्ध होना यहाँ पे ज़रूरी है। साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है at the time of online submission of application. तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप लोग यहाँ पे फिल करें तो उत्तर प्रदेश राज्य का Nursing काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है। सैलरी पैकेज को भी यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। लिखा हुआ है।
Ten thousand per month will be offered as stipend during the training period. तो ट्रेनिंग के दौरान आपको दस हज़ार रुपये मिलेंगे, ये स्टाइपेंड आपको यहाँ पे दिया जाएगा। और इसमें सारे बोर्डिंग और आपके सारे जितने भी अलाउंसेज हैं वो इसमें यहाँ पे इंक्लूड यहाँ पे किए जाएंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कितना आपको यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी पैकेज आपको यहाँ पे दी जाएगी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है maximum rupees thirty five thousand five hundred per month. और यहाँ पे दोस्तों ये जो है बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी और पंद्रह हज़ार जो है आपके परफॉर्मेंस के बेस पे इंसेंटिव आपको यहाँ पे दिया जाएगा। तो दोनों को जब आप लोग यहाँ पे ऐड करेंगे तो पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ बेसिस पे ये सैलरी आपको यहाँ पे दी जाएगी। Will be offered at the time of posting at sub health centre, health और wellness centre in the district as CHO, subject to guidelines issued by government of India. तो जैसे ही आप लोग सब हेल्थ सेंटर पे आप लोग अपने यहाँ पे पोस्टिंग लेंगे, thirty five thousand five hundred rupees per month basis पे ये सैलरी पैकेज आपको यहाँ पे दे दिया जाएगा। और इसके लिए श्योरिटी बॉन्ड आपको यहाँ पे भरना है। One point five five lakh rupees का जो है आप लोग यहाँ पे बॉन्ड साइन करेंगे सौ रुपये का स्टाम्प पेपर पे। तो ये आपके सिलेक्शन के टाइम आपको ज़रूरत पड़ेगी जब कभी भी आप लोग ट्रेनिंग करेंगे। तो इसमें तीन साल का आप लोगों का कार्य करने का, सब हेल्थ सेंटर पे कार्य करने का आपका ये उल्लेख होगा और आप लोगों को ये इतनी राशि का बॉन्ड आपको यहाँ पे साइन करना होगा और आपको हंड्रेड रुपीज़ का स्टाम्प पेपर पे ये बॉन्ड आपको यहाँ पे बनवाना होगा। और दोस्तों जैसे ही आप लोगों की यहाँ पे ट्रेनिंग ख़त्म होगी तो आप लोगों को सिर्फ एक ही अटैम्प्ट आपको यहाँ पे दिया जाएगा। मीन्स अगर आप लोग एक बार फेल हो जाते हैं, अनुत्तीर्ण हो जाते हैं, तो वन एडिशनल अटैम्प्ट जो है आपको दिया जाएगा पास होने के लिए, कोर्स को पास होने के लिए। तो सिक्स मंथ की ट्रेनिंग के बाद आप लोगों को ये आपको वहाँ पे समझा दिया जाएगा। और ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे दे दी, लिखा हुआ है candidates who have successfully completed C C H N training in past prior to March 2021 are not eligible to apply in the session. तो अगर आप लोग यहाँ पे मार्च 2021 अगर आप लोग यहाँ पे C C H N training वाले कैंडिडेट हैं तो आप लोग जो है एलिजिबल यहाँ पे नहीं है इस सेशन के लिए। तो साफ-साफ ये इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे दे दिया गया है। और दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे, इसमें आप लोगों को कोई भी सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स आपको यहाँ पे नहीं चाहिए। सिंपल आपके पास यदि GNM का डिप्लोमा है या फिर आपके पास BSc Nursing की डिग्री है या फिर आपके पास पोस्ट बेसिक BSc Nursing है और क्वालिफिकेशन आप लोगों की टोटल यहाँ पे कंप्लीट है, सारे सेमेस्टर्स का रिजल्ट आपका यहाँ पे आ गया है और उत्तर प्रदेश राज्य का Nursing काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन करें। कोई भी सी सी एच सर्टिफिकेट आपसे यहाँ पे नहीं मांगा जा रहा है।
और दोस्तों इसके अतिरिक्त यहाँ पे काफ़ी इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पे दिए गए हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। टेस्ट सिटीज़ भी आपको ये बता दी गई, जब कभी भी आप लोग आवेदन करेंगे तो वहाँ पे आप लोगों को ऑप्ट करना होगा। आप लोगों को तीन सिटीज़ का चयन आपको यहाँ पे करना है टेस्ट सिटीज़ के लिए, जिसमें आप लोगों का सेंटर पड़ेगा, वो आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय प्रोवाइड कराएंगे। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका यहाँ पे होने वाला है, सौ मार्क्स का ये आपका यहाँ पे एग्जाम है, जिसमें सेक्शन वन जो है एट्टी मार्क्स का यहाँ पे रहेगा, जिसमें आप लोगों का प्रोफेशनल नॉलेज आपके यहाँ पे पूछी जाएगी। डिसिप्लिन रिलेटेड कहने वाली बात है, Nursing वाला जो पोर्शन है आप लोगों का अस्सी मार्क्स का यहाँ पे कवर किया जाएगा और बाकी के जो यहाँ पे जो बीस मार्क्स हैं आप लोगों का जनरल एप्टीट्यूड, आपका reasoning, general awareness, basic computer knowledge, तो ये जो है कुल मिला के बीस प्रश्न यहाँ पर आएंगे। तो अस्सी प्रश्न ये हैं और बीस प्रश्न ये हैं, तो कुल मिला के सौ प्रश्नों का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एमसीक्यू आपसे यहाँ पे पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन एक नंबर यहाँ पे कैरी करेगा, कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं है। सौ में से सौ प्रश्न आप लोग यहाँ पे अटेम्प्ट आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं, कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं रहेगी। और अगर आप लोग यहाँ पे अनअटेम्प्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी मार्क प्रोवाइड आपको यहाँ पे नहीं किया जाएगा। तो जितने क्वेश्चंस का जवाब आप लोग प्रोवाइड कराएंगे उन्हीं में से ही आपको अंक दिए जाएंगे। और जो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पेपर की जो लैंग्वेज है बाई लैंग्वेज यहाँ पे रहेगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषा में ये परीक्षा आपको देने को मिलेगी। और यहाँ पे लिखा हुआ है however in case of inconsistency in Hindi version the English version of the question shall be valid and final. तो आप लोगों को दोनों भाषा में एग्जाम देने का मौका दिया जाएगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी आप लोग यहाँ पे देख लें तो यहाँ पे देखिए कम से कम कितने अंक आपको यहाँ पे लेकर आने हैं एग्जाम की रेस में बने रहने के लिए। कम से कम आप लोगों को यहाँ पे minimum qualifying marks computer test के लिए कितने चाहिए, तो अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट्स को सौ में से तैंतीस नंबर लाना आपको यहाँ पर ज़रूरी है। इससे कम नंबर अगर आप लोग यहाँ पे लेकर जाएंगे तो नॉट क्वालिफाइड आप लोग यहाँ पे कराएंगे और आप लोगों को वेटिंग में भी यहाँ पे नहीं रखा जाएगा। तो कम से कम सौ में से तैंतीस नंबर लाना अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट्स के लिए अनिवार्य है। ओबीसी की यहाँ पे बात कर लेते हैं तो सौ में से कम से कम तीस नंबर आपको यहाँ पे लेकर आना है। और schedule caste, schedule tribe, PWD वाले कैंडिडेट्स हैं, सौ में से चौबीस नंबर कम से कम ये आपको यहाँ पे ऑब्टेन करने ही होंगे। तो इतने कम नंबर आपको यहाँ पे लेकर आने ही हैं और इसके कम लेकर आएंगे तो आपको नॉट क्वालिफाई आपको यहाँ पे माना जाएगा और आपको वेटिंग में भी शामिल यहाँ पे नहीं किया जाएगा। और लिखा हुआ है candidates are required to appear in the computer based test और आपको अपने खर्चे पर जाना है, आप लोग अपना यहाँ पे एग्जाम देंगे। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को यहाँ पे लिखा हुआ है if short listed in the computer based test as per the above criteria, तो जो भी है आप लोग अपने खर्चे पर जाके अपना यहाँ पे एग्जाम देंगे। They will be called for document verification, तो आप लोग शॉर्ट लिस्टेड हो जाएंगे तो डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के लिए बोला जाएगा। और इसमें दोस्तों वेटिंग का भी प्रावधान है, waiting list will be prepared, तो वेटिंग लिस्ट यहाँ पे बनाई जाएगी और एक सीट पे तीन कैंडिडेट्स को यहाँ पे बोला जाएगा। मीन्स एक वैकेंसी है तो उसमें तीन कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा।
और दोस्तों यहाँ पे देखिए सिलेबस भी आपको यहाँ पे बता दिया गया, आप लोग देख सकते हैं ये सिलेबस है, syllabus for the computer based test of CHO। तो सेक्शन वन जो है 80 मार्क्स का, तो ये सिलेबस आपको यहाँ पे फॉलो करना है। और सेक्शन जो यहाँ पे देखिए टू है जिसमें general aptitude, reasoning, general awareness, basic computer, तो ये आप लोगों को यहाँ पे तैयार करके जाना है। कोई भी इसमें एप्लीकेशन फॉर्म फीस नहीं है, फॉर्म बिल्कुल यहाँ पे फ्री है, आप लोग मुफ्त है। आप लोग मेल हो चाहे आप लोग यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट हो, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स के लिए फॉर्म यहाँ पे मुफ्त यहाँ पे रहेगा। आप लोग यहाँ पे फ्री में ONLINE APPLY कर सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर दें। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोग को यहाँ पे मिल गया होगा। एक बार मैं डेट आपको यहाँ पे बता देता हूँ, 30 जून 2021 11 बजे से ये फॉर्म भरना यहाँ पे शुरू हो गए और 20 जुलाई 2021 रात के 12 बजे तक का समय आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। तो काफ़ी पर्याप्त समय आपको यहाँ पे मिला है। जल्दी से आप लोग यहाँ पे आवेदन कर दें, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। और यहाँ पे उत्तर प्रदेश राज्य का Nursing काउंसिल में रजिस्टर्ड होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है। रजिस्ट्रेशन है Nursing काउंसिल का उत्तर प्रदेश राज्य का, तभी आप लोग जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों लाइक कर दें इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। उम्मीद करता हूँ सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिल गई होंगी और सब्सक्राइब करके रख लें जिससे आगे की वैकेंसी की डिटेल आगे आपको यहाँ पे मिलती रहे। तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें और यूपी NHM द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के हर एक अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.